भारत का सिर मौर कहे जाने वाले जम्मू कश्मीर में आदरणिये प्रधान मंत्री शिरी नरेंद्र मोदी जी की सरपरस्ती में अबूत पूर्वित गती से हो रहा परिवर्तन और विकास पूरे देश के लिए एक मिसाल है जम्मू कश्मीर के इतिहास में ये पहली बार हुआ जब कोई सरकार उनके दरवाजे पर आई है हम विक्सित जम्मू कश्मीर बना करके ही रहेंगे प्रधान मंत्री जी के विक्सित भारत के संकल्प एवं नारी, युवा, किसान और गरीबादी सभी वर्गों के उत्थान की प्रतिबधता से जम्मू कश्मीर में सरवांगीर्ण और सर्विस परशी विकास हो रहा है जहां एक और जम्मू कश्मीर के नागरिकों को आयुश्मान सेहत योजना के अंतरगत पांच लाख तक के मुफ्तिलाज का लाभू मिल रहा है वहीं दूसरी ओर 16 लाख से अधिक परिवारों को मुफ्त अनाज उपलब्द कराया जा रहा है और लगभग 9 लाख लोगों को पेंशन दी जा रही है आधरणिय प्रधानमंत्री जी के कुशल नेत्रित्व और मानेनिय उपराज जपाल शिरी मनुश सेनह जी के दिशा निर्देश में जम्मू कश्मीर में अमन और तरखी के सोननी मिशुक का आगास हुआ है प्रधानमंत्री जी ने जम्मू कश्मीर से धारा 370 को हटा कर नामुम्किन समझे जाने वाले इस काम को मुम्किन कर दिखाया और आज यहां की आवाम को वो सब हको हुकूप मिल गए हैं जो की देश के अन्य नागरिकों को प्राप्थ हैं मानिनिय प्रधानमंत्री जी द्वारा आज होलिस्टिक क्रिशी विकास योजना के लोकारपन के साथ जम्मू कश्मीर के क्रिशी परिवेश में एक नई युग का आगास हुआ है किसानों के हितों के प्रती समर्पित भारत सरकार की नीतियों को अपनाते हुए आज जम्मू कश्मीर प्रशासन द्वारा पांच हजार करोडों पैसे अधिकी लागत से तयार समग्र क्रिशी विकास योजना पूरे देश में अपनी तरह का एक मात्र ऐसा व्यापक कारकरम है जिसमें क्रिशी और संबदिक शेत्रों में फैली 29 महत्पूर्ण परियोचनाई जिनमें होटी कल्चर, पशुपालन, मत्से पालन, मदुमक्की पालन, पोल्टरी पालन, सेरी कल्चर, मशरूम फार्विंग इत्यादी शामिल है हॉलिस्टिक क्रिशी विकास कारकरम के तहट आगामी पांच वर्षों में 13 लाख किसान परिवारों की आजीविका में सुधा, लगभग 3 लाख रोजगार के नए अफसर, 19,000 क्रिशी उद्यमों के नेटवर्क की इस्थापना और क्रिशी संबंधित क्षेत्रों में 5 किसान साती पोर्टल डिजाइन किया गया है, जो एक वन स्टॉप समयधान है, दक्ष किसान, किसानों के लिए एक अनूठी शिक्षन प्रबंधन प्रनाली है, जिसमें हजारों कोर्स और वीडियो हैं, जो किसानों को क्रिशी से जुड़े आवाशक कौशल प्रदान करते ह किसान संपर्क अभियान के पहले मरहले में ही, चार हजार पंचायतों और पांच लाग से अधिक किसानों को इस कारिक्रम से जोड़ा गया है, साथ ही किसान खिदमत घर का भी प्रावधान है, जिसके जरीए किसानों को एक ही छट के नीचे, विशेश सलाह, मौसम और क्रिशी संबंधित जरूरत तक हर सुविधा उपलब्द की गई है, अमन और शांती के वातावरण में, 2023 में G20 परियतन कारिय समीती के सभल आयोजन ने, जम्मू कश्मीर को विश्व के परियतन मांचितर पर स्थापित किया है, साथ ही यहाँ पर एक दशक में सबसे अ जम्मू कश्मीर को किसी भी विदेशी परियतक स्थल के समकक्ष खड़ा कर दिया है, जम्मू कश्मीर में इंफरस्टक्चर निर्मान में अभूत पूर्वर रफ्तार से कारे हुआ है, और लगभग साथ हजार करोड की लागत से हाईवे, सडक और पुल निर्मान की अनेक परियोचनाओं पर काम चला है, लगभग 13,000 करोड की लागत से परियोचनाओं के क्रियानवेन के साथ, लगभग 15,000 ग्रामेंड परिवारों के घरों में जल पहुचाया गया है, पिछले 5 वर्षों में लगभग 5,000 करोड की निवेश से, जम्मू कश्मीर की अर्थ वैव को बल मिला है स्मार्ट सिटी मिशन के तहट जम्मू और श्री नगर में लगभग 4,000 करोड की लागत से 200 से अधिक पर योजनाओं को पूरा किया गया है समग्र विकास सुनिश्चित करते हुए पीम आवास योजना के अंतरगत लगभग 3,500,000 घरों को मन्जूरी दी गई है और लाडली बेटी योजना में लगभग 785 करोड का आवंटन किया गया है आज जम्मू और कश्मीर में लगभग 47,000 लगपती दी दिया है जो महिला सशक्तिकरण का प्रत्यक्ष उधारण है जम्मू कश्मीर में पिछले 4 वर्षों में लगभग 35,000 व्यक्तियों को पार दर्शी तरिके से सरकारी नौकरी दी गई है मानिनी प्रधान मंत्री जी के डिजिटल इंडिया के सपने को पूरा करते हुए जम्मू कश्मीर में आज देश में सबसे अधिक 1120 ऑनलाइन सेवाएं प्रधान की जा रही हैं 25,000 से अधिक खिलाणियों ने राष्टिये और राष्टिये स्तर पर खेल प्रतियोगिताओं में भाग लेते हुए पर्चम लहराया है गुल्मर्ग में लगातार चौथे बर्ष राष्टिये विंटर गेम्स के आयोजन के साथ साथ जम्मू कश्मीर देश का विंटर स्पोर्स कैपिटल बन गया है मानेनिये प्रधान मं श्री नरेंदर मोधी जी की प्रेणा से जम्मू कश्मीर आज एक नई सोच और नई रफदार के साथ नित नए आयाम हासिल कर रहा है